हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी से मैं माफ़ी चाहूँगी अपनी आवाज़ को लेकर के, क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन video आपके लिए लानी थी तो मैं मजबूरी में ये वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो आज मैं आपके साथ डेढ़ के जी का एक ब्राइड टू बी बहुत ही शानदार सा Vanila फ्लेवर का केक शेयर कर रही हूँ। वैसे Vanila फ्लेवर का केक के ऑर्डर कम ही आते हैं, बट आज के ऑर्डर में खास बात यह है कि मुझे बटर फ्रॉस्टिंग को यूज़ करना है। तो इसकी रेसिपी डिटेल में मैं आपके साथ कल शेयर कर ही चुकी हूँ। तो आज हम इस ब्राइड टू बी केक को बनाएँगे और इसमें बहुत ही शानदार सा एक fondant से थ्री डी टॉपर भी बनाएँगे। बिना किसी मोल्ड के मैं आपको एक ब्राइड यानी कि दुल्हन बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के video को। तो आज ना फ्रेंड्स मुझे बनाना है डेढ़ के जी का केक। तो उसके हिसाब से अगर हम देखें तो हमें 540 ग्राम प्रीमिक्स लेना होगा, बट आज हम केवल 500 यानी कि आधा केजी ही प्रीमिक्स लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर हम fondant की decoration करने वाले हैं, उसका वेट और बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग भी एक्स्ट्रा वेट की होती है नॉर्मल whipped cream से, तो उसके वेट से हमारा ओवर वेट ना हो जाए, इसीलिए मैं केवल यहाँ पर 500 ग्राम प्रीमिक्स ही ले रही हूँ। हल्का फुल्का 1-2 ग्राम आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं। तो यहाँ पर अब इस हिसाब से मैं डाल दूंगी लगभग 4 टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो पिघला हुआ बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब क्योंकि ये Vanila फ्लेवर केक है तो यहाँ पर कुछ बूंदें मैं ये Vanila एसेंस की भी डाल रही हूँ। आप जिस भी फ्लेवर का केक बना रहे हो उससे रिलेटेड फ्लेवर या एमल्शन डाल सकते हैं, बट एज सच Vanila का कोई मेरे पास एमल्शन नहीं है तो मैंने फ्लेवर की कुछ बूंदें डाली हैं। हाँ, आप चाहें तो यहाँ पर कोई कलर भी डाल सकते हैं, बट मैं इसे वाइट ही रखूंगी क्योंकि मेरे केक के ऊपर येलो कलर की फ्रॉस्टिंग आएगी तो थोड़ा सा डिफरेंस कलर में आएगा। तो पानी डाल करके मैंने बना लिया है स्मूथ सा बैटर और इसको बेक करने के लिए मैं ये 7 इंची का अपना केक टिन यूज़ कर रही हूँ, जिसके अंदर मैं लगाऊंगी ऑडी के ये इको बेक baking सर्कल्स। ये आराम से आप ऑनलाइन मंगा सकते हो और इनका फ़ायदा ये है फ्रेंड्स कि ये रीयूजेबल हैं, इको फ्रेंडली और इनके अंदर ऑयल और बटर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अब तैयार सारा बैटर मैं इसके अंदर डाल दूंगी और आप मेरे बर्तन की हाइट देख सकते हैं, ये 3 इंची की हाइट है, बट आपको 1/3 से ज़्यादा इसे नहीं भरना है क्योंकि इसको फूलने की स्पेस भी चाहिए। अच्छे से स्पैचुला से देखिए मैंने स्मज कर दिया है, टैप भी कर दिया है। और अब हम इसे प्रीहीटेड ओवन में बेक करेंगे। तो यहाँ पर मैं अपने Agaro के ओटीजी में इसे बेक करूंगी, जिसे मैंने 180 डिग्री पर पहले से ही 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया है। और बेक करने के लिए मैं 120 टेम्परेचर सेट करूंगी, साथ में नीचे वाली रॉड्स को ऑन करूंगी और 40 मिनट के लिए हम इसे बेक करेंगे। तो लगभग 40 मिनट में ये आराम से बेक हो जाएगा क्योंकि इसका वेट ज़्यादा है तो थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लगेगा। और आप टेम्परेचर देखिए देख सकते हैं, मेरे ओटीजी में 120 सेट है, रॉड्स नीचे वाली ऑन है और टाइमर अभी चल रहा है। और यहाँ पर ऑलमोस्ट 40 मिनट के बाद मेरा केक परफेक्टली बेक हो गया है, ये देखिए।
और अब इसे हम बाहर निकाल करके ठंडा करेंगे और फिर इसकी लेयर को कट करेंगे। और हमें इसको हाफ में भी कट करना है क्योंकि मेरे केक की जो शेप है वो सेमी सर्कल है। एक्चुअली मेरे Customer ने एक फ़ोटो शेयर की थी मेरे साथ कि हमें बिल्कुल ऐसा ही केक चाहिए, जो मैं video में आपको एंड में दिखाऊंगी भी, लेकिन अभी हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या कर रही हूँ, टॉप लेयर को रिमूव कर रही हूँ। मेरी तो हल्की सी ही डोम शेप आई है, बट कुछ लोग बोलते हैं कि मैम हमारी डोम शेप काफ़ी आती है। तो देखिए बैटर अगर पतला बनाएंगे तो डोम शेप काफ़ी आएगी, थोड़ा बैटर थिक रखेंगे तो ये डोम शेप कम आएगी। अब मैंने देखिए इसकी लेयर को कट कर लिया है थ्रेड की मदद से। दो लेयर मैं इसकी कट करूंगी। ये देखिए बहुत ही आसानी से आप कट कर सकते हैं चाकू से। अगर आपकी लेयर टेढ़ी मेढ़ी होती है तो थ्रेड से इजीली कट हो जाती है। अब चाकू से ही मैं इस केक को सेंटर से कट कर दूंगी, क्योंकि जैसा मैंने कहा मुझे सेमी सर्कल यानी कि चांद की शेप में केक बनाना है, वो भी टॉल। तो अभी वो तरीका भी बताऊंगी कि कैसे मैं इस केक को टॉल शेप में चेंज करूंगी, बट अभी इसको साइड में रख करके हम बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग रेडी कर लेते हैं। वैसे तो इसका डिटेल video कल मैं शेयर कर चुकी हूँ, बट जो लोग मेरे साथ आज नए जुड़े हैं उनको फटाफट से मैं दोबारा दिखा देती हूँ कि बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग बनाते कैसे हैं। तो देखिए मुझे आया था स्पेशली बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग का ऑर्डर, तो मैं मार्केट जाकर बेकरी से ये रेसिपी सीख करके आई हूँ। डिटेल के लिए आप इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने गुडरिच कंपनी का अनसॉल्टेड बटर लिया है। आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, बट नमक ना हो तो बटर क्रीम अच्छी बनेगी। सॉल्ट वाला भी हो तो ढूंढें कि कम सॉल्ट वाला कौन सा बटर है। अमूल बटर से इस रेसिपी को ट्राई नहीं करें क्योंकि उसमें सॉल्ट होता है तो उतना टेस्ट और मज़ा नहीं आता है। अब यहाँ पर बटर को ना मैंने ना तो बहुत जमा हुआ लिया है ना पिघला हुआ, बस इतना कि आप उसके पीसेस कट करके उसको विप कर सके, क्योंकि आपने बटर बहुत ज़्यादा जमा हुआ ले लिया ना तो आपका बीटर घूमेगा ही नहीं, और पतला ले लिया तो वो घी छोड़ देगा, तो वो नहीं करना है। और अब हाई स्पीड पर मैं अपने बीटर से देखिए इसे विप कर रही हूँ। शुरू में थोड़ी सी मुसीबत आती है क्योंकि बटर क्वांटिटी में थोड़ा होता है, बट जैसे जैसे आप विप करेंगे इसमें एयर भरती जाएगी तो ये फूलता जाएगा और इसका वॉल्यूम बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पर बीच बीच में ना आपको स्क्रैपर से स्क्रेप ही करनी होगी साइड्स, क्योंकि कंटिन्यूस विप करने से ना बटर साइड्स में चिपक जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैं कंटिन्यूस विप भी करती जा रही हूँ, साइड से छुड़ाती भी जा रही हूँ। अगर आप ये रेसिपी गर्मी में ट्राई कर रहे हैं तो बीच बीच में आपको इसे फ्रीजर में भी रखना होगा, बट अभी टेम्परेचर ठीक है तो उतनी जल्दी ये पिघल नहीं रहा है, मेल्ट नहीं हो रहा है। तो लगातार देखिए मैं विप कर रही हूँ और इसकी जो वॉल्यूम है मतलब इसकी कंसिस्टेंसी थिक भी हो रही है और ये बढ़ता भी जा रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स 200 ग्राम मैंने ये बटर लिया था और इसे मैं डेढ़ के जी का केक आराम से बना लूंगी। अभी आपके ऊपर है आप किस साइज का या वेट का केक बना रहे हैं। तो देखिए बटर अब कितना थिक हो गया है। इसको अभी मैं फ्रीजर में रखूंगी ताकि मैं तब तक इसकी आइसिंग शुगर बना सकूं। आप मार्केट की आइसिंग शुगर भी ले सकते हैं, उससे और भी अच्छे रिजल्ट आएंगे, बट मेरे पास नहीं थी तो मैं यहाँ घर में ही बना रही हूँ। मैंने एक कप हंड्रेड ग्राम ली है चीनी, उसमें वन फोर्थ कप डाला है कॉर्नफ्लावर, लगभग तीन टेबल स्पून अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। क्योंकि हमें इसका एकदम फाइन पाउडर चाहिए तो मैं कपड़े से इसे छानूंगी। आप इसे छन्नी से छान कर यूज़ मत कीजिएगा, नहीं तो उसमें चीनी के दाने आ जाएंगे और उससे आपकी बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग में हल्का हल्का मुंह में किरकिराहट आएगी। तो उसको रिमूव करने के लिए, अवॉइड करने के लिए आप ये काम जरूर करें, नहीं तो बेटर है मार्केट की आइसिंग शुगर यूज़ कर लें।
तो जितनी आइसिंग शुगर हमने अभी 100 ग्राम चीनी और वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर को डाल करके पीस करके बनाई है, लगभग ये सारी इसमें जाएगी, लेकिन एक साथ नहीं, तीन बैचेज में। तो पहले मैंने एक बैच डाला, अच्छे से मिक्स किया, फिर दूसरा बैच डाला, इसे भी स्पेचुला से कट एंड फोल्ड करके मिक्स किया और लास्ट में हम पूरी आइसिंग शुगर इसमें डाल देंगे। तो मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, तभी आपकी फ्रॉस्टिंग टेस्टी और बढ़िया स्टेबल बनेगी। और लगातार स्पेचुला से मैं देखिए मिक्स कर रही हूँ। अगर यहाँ पर मैंने इलेक्ट्रिक बीटर चला दिया ना तो पूरे रूम में ये शुगर ही शुगर हो जाएगी। तो जब ये अच्छे से इसको एब्जॉर्ब कर ले, फिर आपको इलेक्ट्रिक बीटर से या किसी भी stand mixer में जिसमें अच्छी खासी पावर हो, उससे हाई स्पीड से लगभग छः से सात मिनट तक व्हिप करना है, तभी आपकी प्रॉपर बढ़िया स्टेबल बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग बनेगी। अगर आप धीमी स्पीड से इसे चलाएंगे या हैंड विस्कर से करेंगे जिसमें स्पीड नहीं है, तब ये बटर क्रीम आपकी फ्रॉस्टिंग जो है पिघलने लगेगी, घी छोड़ देगी और फिर सारा आपका मज़ा खराब हो जाएगा। तो इसके स्टेप्स जो हैं वो पूरे एज इट इज़ फॉलो कीजिएगा, तभी आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलेंगे। तो मेरी बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग हो गई है रेडी। चलिए अब केक की करते हैं आइसिंग। तो यहाँ बोर्ड पर ना मैं एक ही साइड में क्रीम लगाऊंगी क्योंकि हमारा केक जो है वो सेमी सर्कल शेप में है। तो आपने देखा फ्रेंड्स, मैंने केक की तीन लेयर कट करी थी और बीच में से भी उसे कट किया था। तो मेरे पास ये जो हाफ हाफ वाली लेयर है वो छह लेयर है। तो एक एक करके अब हम उनको एक के ऊपर लगाते जाएंगे और इससे हमारा केक जो है वो टॉल शेप में आ जाएगा। तो मैंने क्या किया है, स्पॉन्ज को चीनी और पानी के मिक्सचर से हल्का सा मॉइस्ट किया है और अब मैं अपनी बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग को पाइपिंग बैग में भर करके इस पर इवनली स्प्रेड कर रही हूँ। स्पेचुला से करेंगे तो हो सकता है शेप थोड़ी आगे पीछे हो जाए। इस तरीके से क्रीम एकदम इवनली स्प्रेड हो जाएगी। अब वैसे Vanila फ्लेवर वाले केक में फ्रेंड्स आप कुछ भी इसमें बीच में डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में अलग अलग चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। जैसे कि इस लेयर में मैंने चेरी का क्रश यूज़ किया है। आप मान लीजिए आपके पास कोई क्रश नहीं है, आपको सिंपल केक बनाना है, कोई कम बजट का केक है, तो आप जो मिक्स फ्रूट का जैम आता है ना उसको भी फिट करके लगा सकते हैं। और ये ट्रिक बहुत काम करती है, जल्दी इसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूंगी। और यहाँ पर अब देखिए दूसरी लेयर मैंने रखी है, उसको भी मॉइस्ट किया है और फिर इसके ऊपर मैं बटर क्रीम लगा रही हूँ। अभी तो फ्रेंड्स मौसम ठंडा है तो बटर क्रीम से काम करने में दिक्कत नहीं आ रही, बट गर्मियों में बहुत आती है, तो बीच बीच में आप इसे फ्रिज में जरूर रखते रहें। तो यहाँ पर सेकेंड लेयर पे भी मैंने अच्छे से क्रीम लगा दी है। अब यहाँ पर मैं व्हाइट चॉकलेट कंपाउंड को ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। तो अलग अलग लेयर में हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें डालेंगे तो हमारे केक में टेस्ट खुद ब खुद आ जाएगा। यहाँ देखिए एक लेयर मेरी घायल हो गई है, तो कैसे तैसे मैनेज कर रही हूँ। फिर से वही प्रोसेस रिपीट करेंगे, चेरी का क्रश लगा देंगे, कहीं पर आप चॉकलेट ग्रेट कर लीजिए, कहीं पर मिक्स फ्रूट जैम लगा लीजिए। इस तरीके से मैं छह लेयर्स को एक के ऊपर एक रखते रखते अरेंज कर लूंगी। यहाँ देखिए सारी लेयर्स अरेंज हो गई है। अब थोड़ी सी बटर क्रीम के साथ मैं इसको प्रॉपर शेप दूंगी, क्योंकि केक जब टॉल हो जाता है ना तो उसकी लुढ़कने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और ये केक तो वैसे ही आधी शेप में है, पूरे चांसेस है कि गिर ही जाएगा। तो धीरे धीरे स्पैचुला से ही मैं पहले बटर क्रीम को लगा रही हूँ। आप मेरे बाउल में देख रहे हैं फ्रेंड्स क्रीम नहीं है क्योंकि मैंने आधी क्रीम फ्रीजर में स्टोर कर दी है ताकि वो पिघले नहीं। अब ये केक लुढ़क ना जाए तो अभी इसी स्टेज पर मैं इसके अंदर पेपर के डॉल सेट कर दूंगी, क्योंकि ये केक मुझे थोड़ा दूर भेजना भी है तो सेफ्टी रीजन से भी ये ठीक रहेगा। तो यहाँ धीरे धीरे देखिए केक के साइज से हल्का कम मैंने इसको कट किया है और एक एक करके लगभग चार डॉल्स में सेट कर दूंगी। ये देखिए।
अब फ्रेंड्स थोड़ी सी क्रीम लगा करके अब मैं इसकी प्रॉपर क्रम कोटिंग करूँगी और उसको करने के बाद इसको मैं रखूँगी फ्रिज में, क्योंकि बटर क्रीम के केक को फ्रिज में सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और तब तक हम बनाएँगे अपने fondant का थ्री ब्राइड वाला टॉपर। तो आपने देखा मैंने थोड़ी थोड़ी क्रीम लगाकर स्पेचुला से पहले इसको क्रीम से अच्छे से कोट किया था और फिर से पाइपिंग बैग से क्रीम लगा करके मैं इसकी अच्छी वाली क्रम कोटिंग कर रही हूँ, अच्छी बढ़िया फिनिशिंग वाली, ताकि फाइनल आइसिंग में हमें कोई भी दिक्कत ना आए, क्योंकि ये केक वैसे ही सेमी सर्कल शेप का है, आइसिंग करने में दिक्कत आ सकती है, तो वो ना आए इसलिए हम पहले ही अच्छे से तैयारी अपनी कर लेते हैं। तो देखिए बढ़िया सी क्रम कोटिंग हो गई है। अब मैं जा रही हूँ इस केक को फ्रिज में रखने लगभग आधा घंटे तक और तब तक हमारा टॉपर रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स टॉपर बनाने के लिए मैं ये ट्रोपोलाइट कंपनी का 250 ग्राम fondant ले रही हूँ। देखते हैं कितना लग जाएगा, जो बच जाएगा उसे हम स्टोर कर लेंगे दोबारा। तो यहाँ पर ना जब भी आप मार्केट से fondant लाते हैं तो वो थोड़ा टाइट होता है, तो उसे तोड़ करके हाथों से थोड़ा मसलिए ताकि वो रूम टेम्परेचर पर आ जाए, सॉफ्ट हो जाए और आप उससे काम कर सकें। बट कभी-कभी सर्दी में एकदम पत्थर जैसा हो जाता है, तो आप हल्का सा दो सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रख दें तो वो इजीली सॉफ्ट हो जाएगा और आप उससे काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा fondant लेकर के अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है। बीच में आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर मिला सकते हैं ताकि वो आपके हाथों में चिपके नहीं। और अब मुझे जो ब्राइड बनानी है उसकी स्किन कलर को सबसे पहले बनाना होगा। तो ये जो तैयार fondant है इसको मैं कट कर लूँगी जितना मुझे स्किन कलर बनाना है। तो या आप चाकू या किसी भी ऐसी शार्प चीज़ से कट कीजिए, ये देखिए। और अब पीच शेड बनाने के लिए मैं रेडिएंट ऑरेंज कलर की एक ड्रॉप इसमें डालूँगी और इसे अब हम स्मच करेंगे तो बहुत ही प्यारा सा एक पीच शेड जिसे स्किन कलर भी कहते हैं वो बन जाएगा। वैसे स्किन कलर मार्केट में आता है बट मैं ऑरेंज से ही बना लेती हूँ। अच्छे से देखिए मिक्स किया है और ये हमारा प्रॉपर शेड बन गया है। अगर इसे डार्क शेड चाहिए तो थोड़ा कलर एक्स्ट्रा डाल लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने कॉर्नफ्लावर इसके बीच में मिलाया है क्योंकि जब हम हाथों से रब करते हैं तो fondant चिपकता है। तो अब मैं वो ब्राइड का थ्री डी टॉपर बनाऊंगी। मेरे पास कोई मोल्ड नहीं है फ्रेंड्स, मैं हाथों से ही बस इसी तरीके से बनाऊंगी। तो अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। वैसे मेरी आवाज़ ख़राब है बट पूरी कोशिश करूंगी आपको समझाने की जितना मैं समझा पाऊँ, नहीं तो आप इसे देख के भी समझ सकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा स्किन कलर का fondant लेकर के रोल करके उसकी लेग्स बनाई हैं, क्योंकि वो बैठी हुई होगी तो मैंने टांगें ऐसी थोड़ी सी रोल कर दी हैं। फिर दूसरे पार्ट में मैं ऊपर का अपर पार्ट बना रही हूँ, गर्दन बनाएंगे, थोड़ी सी ब्रेस्ट बनाएंगे जैसे एक लेडी की होती है, और थोड़े से सोल्जर्स भी निकाल देंगे सो that हम वहाँ पर हैंड्स लगा सकें। ये देखिए प्रॉपर आपको शेप देनी है और हम लड़कियों से अच्छा इसको और कौन दे सकता है। तो देखिए बढ़िया से मैंने उसकी पतली सी कमर बनाई है और ये गर्दन बना दी है और साइड से ना थोड़ा सा fondant को हम हाथों से ही निकाल करके इस तरीके से इसका ऊपर का पार्ट बना लेंगे। ये देखिए और अब इसको रख देते हैं। अब बनाएंगे इसका फेस। तो मैंने फिर से वही स्किन कलर का fondant लिया है। पहले इसको अच्छे से रोल कर लेंगे जैसे फेस होता है एकदम राउंड, और फिर इसको ना पीछे से हम कट करेंगे ताकि वहां पर हम इसके बालों को स्टिक कर पाएं। गोल में थोड़ी सी दिक्कत आती है और ये fondant मुझे ज़्यादा भी लग रहा था तो मैंने ये कट कर दिया है। अब इस पर आईज, नोज और इसके हेयर्स लगाएंगे। तो उसके लिए मैंने ब्लैक fondant लिया है ट्रोपोलाइट कंपनी का ही। इसको इस तरीके से रोल करेंगे और छोटी-छोटी दो आईब्रोज जैसी बनाने के लिए दो स्ट्रिप कट करेंगे इस तरीके से। और फिर इसको बहुत ही ध्यान से आपको लगानी है फ्रेंड्स, जैसे आईब्रोज होती हैं, हल्का सा पानी टच कर सकते हैं, बट मुझे इसको लगाने में बहुत दिक्कत आई थी। या तो आपको एक बारी में दिखा दी, बट ऑफ कैमरा तीन बार में ये लगा था, कभी हाथ में चिपक जाता, कभी टूथपिक पर, मतलब मुसीबत आ रही थी। छोटी चीज़ों को बनाने में दिक्कत आती ही है। और अब नोज़ पर मैंने इसी का एक गोला बना करके स्टिक कर दिया है। अब हमारा काम है इसके बालों को बनाना। तो बस fondant को रोल करते जाइए, पतली पतली इसके बालों जैसी स्टिक्स बनाते जाइए और इसे पीछे इसके बालों की जगह पर चिपकाते जाइए। ये देखिए, जितने बड़े बाल आपको बनाने हैं उसी हिसाब से आप इसकी स्ट्रिप्स को बनाइएगा। और अगर बीच बीच में हाथ में ये चिपके तो कॉर्नफ्लावर लगाते रहिए और बस इसी तरीके से आपको मैनेज करना है, क्योंकि फ्रेंड्स fondant के काम करते समय ये सब होता है। तो तबीयत ढीली थी फ्रेंड्स, जब से बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग को सीख करके आई हूँ एसी रूम के अंदर, तो तब से तबीयत ढीली थी। और अगर आज इसका वॉइस ओवर नहीं करती तो आपको ये आज की video नहीं मिल पाती और एक गैप हो जाता, जो कि मैंने अपना प्रॉमिस किया था वो मैंने निभा लिया है। बट अगर आवाज़ आपको ख़राब लग रही है तो आप म्यूट करके मेथड को देख सकते हैं। मैं बहुत बहुत माफ़ी चाहूँगी, जल्दी ही इसको ठीक करूँगी, दवाई लगातार खा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए एक एक करके चिमटी की मदद से मैं इसके बालों को लगा रही हूँ। मैंने थोड़ा सा ना पानी टच कर दिया था इसके हेड के पीछे, और जिससे ये आराम से सारे चिपकते जा रहे हैं। ये देखिए अच्छे से आपको भर देना है, कहीं भी गैप नहीं छोड़ना है। यहाँ पर ये फाइनल मैंने इसके बाल लगा दिए हैं। तो फेस, बॉडी पार्ट और लेग्स रेडी हो गए हैं। अब इसकी ड्रेस, हैंड्स बनानी बाकी है। तो यहाँ पर ना इसकी ड्रेस को बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने व्हाइट fondant को रोल किया है लंबा सा, और अब इसको मैं पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ क्योंकि इससे ना कट करना काफ़ी आसान होता है। और यहाँ पर स्ट्रिप को थोड़ा साइड से कट करने के बाद जैसे हम रफल्स बनाते हैं ना, प्लेट्स स्कर्ट में होती हैं, वैसे बनाएंगे। और जो मेरे पास केक की Photo आई थी ना, उसमें डबल स्कर्ट थी, मतलब डबल रफल थे, तो वही मैं करूँगी। इसलिए पहले छोटी स्ट्रिप ली है, एक और अभी बड़ी लूँगी और फिर इसकी स्कर्ट हम कंप्लीट करेंगे। तो ये बन गई हमारी, ये देखिए एक स्ट्रिप, और अब ऐसे ही दूसरी स्ट्रिप को भी मैं रोल करूँगी। और मैं फ्रेंड्स हूबहू उनके केक की Photo को देखकर बना रही हूँ, क्योंकि उन्होंने बोला था हमें बिल्कुल ऐसा ही केक चाहिए, आप कुछ भी इसमें चेंजेस मत कीजिएगा। उसमें एक बॉटल भी थी, बियर की बॉटल, वो उन्होंने बोला मैं खुद बनाकर लगाऊंगी क्योंकि शायद वो भी केक बनाती हैं। तो मैंने बोला ठीक है, जितना उन्होंने मुझे कहा मैं उनको करके दूंगी। तो यहाँ पर दूसरी स्कर्ट का भी मैंने देखिए पार्ट बना लिया है और इस तरीके से इसके ऊपर हम स्टिक करेंगे। अब बारी आती है इसके अपर बॉडी पार्ट पर इसको ड्रेस बनाने की। तो यहाँ पर व्हाइट fondant को मैंने फिर से बेला है।
इसकी नेक के पार्ट को हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और फिर इसके बॉडी पार्ट पर स्टिक करके जितना भी एक्स्ट्रा fondant है उसको पीछे की साइड से हम कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए प्रॉपर ड्रेस की तरह हमारे इस बॉडी पार्ट पर ये fondant स्टिक हो गया है और एक्स्ट्रा जितना भी fondant है उसे आप रिमूव कर दीजिए। कोशिश कीजिए एक भी प्लेट या बल ना आए ताकि आपकी फिनिशिंग परफेक्ट रहे। ये देखिए, तो लीजिए इसने ड्रेस भी पहन ली। अब साइड से मैं थोड़ा सा कट कर दूंगी ताकि जो वाइट fondant कवर हो गया है ना वो हट जाए और हैंड्स का एक पार्ट देखे जहाँ पर हम अपनी जो इसकी बाजू है, हैंड्स हैं, वो लगा पाएंगे। ये देखिए, चलिए अब बना लेते हैं इसके हैंड्स। तो स्किन कलर का ही fondant लेना है, थोड़ा सा रोल करना है। कोशिश करें एक ही जैसा दोनों रोल बनाएं ताकि दोनों हाथ एक जैसे बने। और जैसे हमारे हाथ होते हैं फ्रेंड्स, बस टूथपिक की मदद से मैंने यहाँ पर ये बना लिए हैं। ये देखिए एक हैंड बन गया है, ऐसे एक और बना लेती हूँ। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, कोई भी सांचे की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी क्रिएटिविटी आपके हाथ में होनी चाहिए। नहीं है तो धीरे धीरे प्रैक्टिस करिए, आ जाएगी, क्योंकि ये बहुत मुश्किल काम नहीं है। हम लोग अगर केक वगैरह बनाते हैं तो ये चीज़ें अगर आएंगी तो आपके काम में एक वैरायटी आएगी, लोग आपको जानने लगेंगे कि इस तरीके के fondant के थीम केक्स भी आप बना लेते हैं। और आजकल तो वैसे भी शो ऑफ का ज़माना है, हर किसी को इस तरीके की fondant के क्रिएचर वाला केक चाहिए हो, फिर भले ही वो टेस्ट में कैसा हो फ्रेंड्स, पर लुक्स उनको परफेक्ट चाहिए क्योंकि सोशल मीडिया पे उन्हें डालना होता है और मतलब शो ऑफ का ही ज़माना है और होना भी चाहिए फ्रेंड्स, इसी से हमारा काम चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए ड्रेस बनाने के बाद ना मैंने रेड कलर का fondant लिया और उसकी ना मैंने एक रेक्टेंगल सी स्ट्रिप बनाई, क्योंकि इसे मुझे इस डॉल के सैशे की तरह साइड में डालना था और उस पर लिखना था ब्राइड टू बी। और इसे मैं अपने घर के बने एडिबल पेन से लिख रही हूँ। इसे मैंने एडिबल जेल डाल करके बनाया और इसका डिटेल video आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर धीरे धीरे देखिए मैंने इस पर लिख दिया है ब्राइड टू बी और ऊपर आप एक रेक्टेंगल सी व्हाइट कलर की स्ट्रिप भी देख रहे हैं, उस पर मैं लिख दूंगी from miss to missus with best wishes, जैसा उन्होंने मुझे बोला था उसी तरीके से मैं यहाँ लिख रही हूँ। तो दोनों पर मैंने लिख दिया है। अब इस पर थोड़ी सी हम डिटेलिंग करेंगे। तो मैंने गोल्डन लस्टर डस्ट में थोड़ा डाला है ऑयल, अच्छे से इसका गोल्डन पेंट बना लेंगे। अब इसकी ड्रेस पर, सैशे पर थोड़ी सी हम अपनी कलाकारी करेंगे क्योंकि इसी से ये चमकेगा और मतलब बिल्कुल बढ़िया सा पार्टी वाला केक लगेगा। तो मैंने लिया ब्रश और इसकी बड़ी वाली स्कर्ट पर ना मैंने इस तरीके से बॉर्डर पर ये पेंट लगा दिया। फिर ध्यान आया कि जब मैं इसे असेंबल करूंगी तो हो सकता है मेरे हाथों में ये लग जाए, तो ऐसे ठीक नहीं रहेगा। फिर मैंने इसके बॉडी पार्ट्स को एक बड़ी सी टूथपिक के ऊपर असेंबल करना स्टार्ट किया, जैसे मैं केक के ऊपर लगाऊंगी। तो पहले मैंने लेग के बीच में बड़ी वाली टूथपिक डाली, फिर जो अपर बॉडी पार्ट था उसमें भी टूथपिक को थोड़ा डाल करके उसमें होल किया सो that वो आराम से इजीली उसके अंदर चला जाए। ये देखिए, और अब इस बॉडी पार्ट को भी डाल देंगे और फिर धीरे धीरे जितने भी हमने पार्ट्स बनाए हैं वो सब हम इस पर डालते जाएंगे। ये देखिए, अब इसके ऊपर गर्दन वाला पार्ट लगाएंगे, यानी कि जो सर हमने बनाया है उसको लगाएंगे और बिल्कुल वैसे ही देखिए ये अरेंज हो गया।
और अब धीरे धीरे इसकी जो हमने ड्रेस बनाई है उसको इसके हैंड्स को लगाएंगे। फ्रेंड्स, मैं चाह रही थी कि इस पूरे fondant के काम को थोड़ा शॉर्ट में आपको दिखा दूं, बट जब भी मैंने fondant की ऐसी चीज़ें बनाई हैं सभी ने रिक्वेस्ट की है कि मैम video चाहे कितनी लंबी हो जाए आप सारा स्टेप बाय स्टेप हमें बताइएगा। और मैंने शूट भी किया था तो सोचा क्यों ना video लंबी ही हो जाए, आज आपको सब सिखा दूँ। हो सकता है बहुत सारे लोग मेरी ख़राब आवाज़ और लंबी video के कारण बोर होकर चले भी जाएँ, बट अगर आप इसे एक बार देख लेंगे तो आपको कभी भी इस तरीके के टॉपर को बनाने में दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि मुझे नहीं लगता इतने डिटेल में कोई कहीं बताएगा आपको। और यहाँ पर देखिए टूथपिक की मदद से मैंने इसके हैंड्स भी बना लिए हैं। और आज मुझे इतनी दिक्कत आ रही है फ्रेंड्स बोलने में, मैंने इसे चार ब्रेक लेकर के वॉइस किया है क्योंकि लगातार बोल भी नहीं पा रही थी, बट मजबूरी थी, काम तो करना था। तो यहाँ पर ना इसकी गर्दन थोड़ी मुझे ठीक नहीं लग रही थी, बड़ी लग रही थी। तो यहाँ पर सीजर की मदद से देखिए मैं इसे कट कर रही हूँ, क्योंकि अभी हमारे पास टाइम है, हम इसकी प्रॉपर शेप सब कुछ मेंटेन कर सकते हैं। एक बार केक पर लगा दिया फिर हमारी मुसीबत आ जाएगी। तो प्रॉपर शेप ये आ गई है, ये देखिए। और अब मैं इसको गोल्डन पेंट से फिर से थोड़ी इसके ऊपर पेंटिंग करूंगी ताकि इसकी ड्रेस थोड़ी सी सुंदर लगे। फ्रेंड्स, मैं रहती हूँ आसाम में, गुवाहाटी में। तो जिन्होंने ये केक का ऑर्डर दिया था ना, वो तो चाहती थी कि मैं इसको मेखला चादर जो होती है वो पहनाऊँ, बट फिर उनको आइडिया आया कि भाई शादी के बाद वो लड़की पहनेगी ना, पहले तो वो गाउन वगैरह कुछ ड्रेस पहनेगी, बट कलर कॉम्बिनेशन उन्होंने व्हाइट और गोल्डन का ही रखा। एक्चुअली मेरी उनसे खूब इस पर डिटेल में बात हुई थी, इसीलिए मैं आपको ये बता पा रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने उसके सारे ऑर्नामेंट्स भी गोल्डन कलर के ही बना दिए हैं ब्रश की मदद से, और सैशे के चारों तरफ भी इस तरीके से बॉर्डर बना दिया है। और अब हमारा जो केक था वो भी फ्रिज में रख करके अच्छे से सेट हो गया है। तो बची हुई बटर क्रीम से मैं इसकी कर रही हूँ फाइनल आइसिंग। इसको करने में वैसे फ्रेंड्स बहुत दिक्कत आई क्योंकि स्क्रैपर क्या है, सेमी सर्कल केक पर अच्छे से घूमता नहीं है, बट काम तो लिया है, करना भी होगा, तो धीरे धीरे पेशेंस के साथ करेंगे भी। और यहाँ पर देखिए क्रीम अच्छे से लगाने के बाद मैं पहले पैलेट नाइफ से इसे स्मच करूंगी, फिर स्क्रैपर से धीरे धीरे जैसे हम नॉर्मल केक्स में करते हैं वैसे करेंगे। और अब मेरा नीचे वाला जो केक है वो अच्छे से सेट हो गया है और बटर क्रीम भी बढ़िया कंसिस्टेंसी में है, तो ये काम हमारा झटपट हो ही जाएगा। तो अभी इसकी फ्रेंड्स पैकिंग भी आपको दिखाऊंगी, इसकी प्राइसिंग भी अप्रॉक्स बता दूंगी, ताकि अगर आपके पास इस तरीके का कोई केक का ऑर्डर आए तो आप उसे झटपट बना सकें। यहाँ पर देखिए धीरे धीरे मेहनत जारी है और ये हमारे केक की हो गई है बढ़िया सी फिनिशिंग। अब इसके ऊपर फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं पैटर्न भी बनाऊंगी, तो ब्रश की मदद से वो काम करेंगे, क्योंकि जैसा उन्होंने मुझे केक दिया था ना उस पर कुछ ऐसा ही था। तो ब्रश से ऊपर मैंने टेढ़ी टेढ़ी लाइंस बना ली है, आगे की तरफ भी बना लेंगे। और साइड में आपको यहाँ दिख रहा होगा एक मैंने छोटा सा छेद छोड़ दिया है, पहले मैं उसे ठीक कर रही थी, फिर मैंने सोचा यहाँ पर decoration आएगी तो किसी लिए मैं टाइम वेस्ट करूँ और अपना काम फटाफट करती हूँ। तो ब्रश की मदद से पूरी तरीके से देखिए मैंने केक को अच्छे से पैटर्न में रेडी कर लिया है और केक अब काफ़ी अच्छा लग रहा है, हाइट भी इसकी काफ़ी अच्छी आ गई है, क्योंकि डॉल इसके ऊपर बैठेगी तो वो कुछ अलग ही इफेक्ट देगी। अभी पूरी video देखिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा।
और अब इस केक के ऊपर ना फ्रेंड्स येलो कलर का कलर था, तो मैं बटर क्रीम के अंदर कलर डाल करके भी कर सकती थी, बट मैंने सोचा बटर क्रीम का टेस्ट ऐसे ही आने देते हैं और ऊपर ऊपर हम हल्का सा येलो कलर का स्प्रे कर देते हैं, जिससे हमारा जो येलो कलर का काम है वो हो जाएगा। बिल्कुल लाइट शेड हमें चाहिए थी, तो मैंने यही ऑप्शन बेस्ट समझा। और अब ब्रश की मदद से फिर से मैंने इसके ऊपर पैटर्न बना लिया, तो बहुत ही प्यारा सा एक शेडेड इफेक्ट मेरे केक पर देखिए आ गया है। और आप देख सकते हैं कहीं पर येलो कहीं पर व्हाइट के स्पॉट्स दिख रहे हैं। तो इसी से हमारा केक देखिएगा कितना लाजवाब बन करके रेडी होगा। अब जो फ्रेंड्स मेरी बटर क्रीम बची थी ना, उसमें मैंने एक ड्रॉप डाला येलो जेल कलर, अच्छे से मिक्स किया और एन वन नोजल लगाया। और यहाँ देखिए पाइपिंग बैग मेरा घायल हो गया है, उसमें छेद है, बट मुझे अपना काम करना था तो मैंने सोचा निपटा ही लेती हूँ, हो ही जाएगा। तो यहाँ पर ना केक की साइड में मुझे कुछ येलो और व्हाइट कलर के रोजेट बनाने हैं। बेसिकली उनके केक में तो आर्टिफिशियल कुछ फ्लावर्स थे, बट उन्होंने मुझे कहा कि आप बटर क्रीम से बनाइएगा। और यहाँ देखिए वो जो नुक्का दिख रहा था ना, वो मैंने फ्लावर से अच्छे से छुपा दिया है। अब मैंने व्हाइट कलर की whipped cream लिया है फ्रेंड्स, ये थोड़ी सी मेरे पास रखी थी क्योंकि मुझे व्हाइट कलर के फ्लावर भी बनाने थे, तो मैंने इसी एन वन नोजल से बना दिए हैं। और अब जगह जगह पर हम केक पर इसी बटर क्रीम से छोटे छोटे फ्लावर्स बना लेंगे, क्योंकि पूरे केक को हमें थोड़ा सा कवर भी करना होगा। और इस तरीके से देखिए कहीं कहीं पर गैप में ये फ्लावर्स मैंने बना दिए हैं, आगे भी पीछे भी, जहाँ भी आपको लगे आपको बना देना है, बट ऊपर नहीं बनाना है क्योंकि अभी वहाँ पर टॉपर को प्लेस और अब इस केक के ऊपर थोड़े से हम गोल्डन बॉल्स डालेंगे। और देखिए बॉल का ढक्कन खोलते खोलते कहाँ जाके गिरा, और थोड़े थोड़े आगे पीछे करके ना हम इसके ऊपर इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे। यहाँ पर भी साइड्स में ही करेंगे, ऊपर अभी कुछ नहीं करेंगे क्योंकि जब तक हम वहाँ टॉपर प्लेस नहीं करेंगे हम कोई भी काम आगे का <laughs> नहीं करेंगे, अदरवाइज स्पेस का जो मैनेजमेंट है वो गड़बड़ा जाएगा। तो पूरे केक के चारों तरफ देखिए मैंने छोटे बड़े गोल्डन बॉल्स डाल लिए हैं और केक अभी से ही देखिए कितना अच्छा लगने लगा है। और अब फ्रेंड्स मैं इसके ऊपर स्प्रे करूंगी, क्योंकि टॉपर लगाने के बाद हम स्प्रे करेंगे तो उस पर एक अलग लुक आ जाएगी और अभी केक पर करने से केक बढ़िया से शाइन करने लगेगा। तो इसी स्टेज पर मैंने सिल्वर लस्टर डस्ट को अपने पंप में डाल करके स्प्रे कर दिया और देखिए कितने प्यारे फ्लावर्स हमारे शाइन करने लगे हैं। अभी फ्रेंड जो मेरे पास केक था ना, उसके किनारे पर फूलों के ऊपर ना कुछ गोल्डन कलर का टच था, तो हमारे तो ये whipped cream के फ्लावर हैं, तो मैंने ये जो गोल्डन पेंट बनाया था लस्टर डस्ट और ऑयल डाल करके, उसको हम ब्रश की मदद से इन फ्लावर्स के बिल्कुल एंड में लगाएंगे। बट ये काम हम व्हाइट फ्लावर के ऊपर ही करेंगे, येलो फ्लावर को हम नहीं छेड़ेंगे क्योंकि वो वैसे ही कितने सुंदर लग रहे हैं। तो धीरे धीरे यहाँ पर जो फ्लावर्स के एंड्स होते हैं ना, जहाँ पर उभार है, बस वहीं पर मैं ये गोल्डन पेंट दोनों ही फ्लावर्स के लगा दूंगी। तो अब आप फ्लावर्स की लुक देख सकते हैं। चलिए अब हम एक एक करके अपने टॉपर के पार्ट्स को प्लेस करेंगे। तो पहले मैंने लेग वाला पार्ट लगाया है, ये देखिए। और अब इसके ऊपर ऊपर के बॉडी पार्ट को जो हमने पहले से ही टूथपिक पर रेडी किया था वो इंसर्ट कर देंगे। और यहाँ पर हमने बड़ी टूथपिक इसलिए ली है फ्रेंड्स ताकि टॉपर पूरा हमारे केक में अच्छे से स्टिक हो जाए, कहीं भी दूर ले जाने पर ये गिरे नहीं। और अब इसकी जो हमने ड्रेस बनाई है उसको भी हम बिल्कुल कमर पर अच्छे से स्टिक कर देंगे। जो मैंने सैशे बनाया था उसको भी मैंने देखिए, ये देखिए इस तरीके से डाल करके स्टिक कर दिया है।
और अब हम इसके ऊपर वाली टूथपिक को थोड़ा अंदर कर देंगे ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए। और अब मैंने बटर क्रीम को ही छोटे वाले स्टार नोजल में भरा है और जहाँ जहाँ इसकी ड्रेस में थोड़ी थोड़ी कमी दिखेगी ना, वहाँ पर हम फ्लावर्स बना करके उसको फिल कर देंगे। ये देखिए, कुछ बोर्ड पर मैंने बना दिए हैं, कुछ मैंने इसकी ड्रेस के पीछे बना दिए हैं। ऐसे ही यहाँ तहाँ बना देंगे जहाँ भी आपको लगे, ताकि ये लगे कि फ्लावर्स के बीच में कहीं ये ब्राइड बैठी हुई है। ये देखिए, मुझे ना फ्रेंड्स इसकी लेग्स जो निकली हुई है नीचे वो कुछ अटपटी लग रही थी, अभी उसका भी काम करूंगी, बट पहले टूथपिक के ऊपर टॉप पर इसका क्राउन लगाऊंगी। तो बिल्कुल स्किन कलर का ही एक ट्रायंगल सा मैंने लगा दिया और उस पर गोल्डन पेंट कर दिया है, जिससे कि इसका एक क्राउन बन गया। हमने व्हाइट स्ट्रिप पर कुछ बेस्ट विशेज लिखा था, उसको मैं आगे के पार्ट पर इस तरीके से थोड़ा सा कर्व करके स्टिक करूंगी, क्योंकि ऐसा ही उन्होंने मुझे Photo दिया था, मुझे बिल्कुल वही करना था। ये देखिए, और अब इसके ऊपर भी गोल्डन पेंट से मैं थोड़ी सी लाइनिंग कर दूंगी। मेरे पास पेंट अवेलेबल ही था और इसको करने से ये और भी सुंदर लगने लगेगा, तो बस इसीलिए कर रही हूँ। और अब ना फ्रेंड्स इसकी टांगें जो इसकी ड्रेस से नीचे निकल रही थी, तो अब मुझे वो कट करनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर ऐसे लटकी रहेंगी तो अच्छी नहीं लगेंगी, क्योंकि हमने प्रॉपर लेग की शेप भी नहीं बनाई, इसको कोई सैंडल भी नहीं बनाया। तो एक्स्ट्रा fondant को मैंने इस तरीके से कट कर लिया और वहाँ पर एक छोटा सा छेद हो गया, जिसे अभी मैं फ्लावर बना करके हाइड करूंगी, क्योंकि बस ड्रेस ही दिखनी चाहिए, उसकी लेग्स नहीं दिखनी चाहिए थी। ये देखिए, मैंने उन्हें कट कर लिया और यहाँ पर फ्लावर्स बना करके इसे हाइड कर देंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए अच्छे से टॉपर हमारा स्टिक हो गया है, कोई चांस ही नहीं है कि ये कहीं गिरे और बढ़िया से हमारा केक डेकोरेट हो गया है। आप इसकी शाइन, इसकी लुक देख सकते हैं, बिना किसी मोल्ड, कटर के, सांचे के हमने इसे झटपट बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग से रेडी किया है। और अभी ना इसके ऊपर वाले हाथ पर मैं एक fondant का ग्लास भी लगाऊंगी, क्योंकि मैंने जैसा बताया कि इसके आसपास कुछ बॉटल्स भी थी जो वो मेरी Customer है वो खुद लगाएगी। और यहाँ पर मैं लगाऊंगी एक साइड में ब्राइड टू बी का टॉपर, और इसको फ्रेंड्स मैंने बहुत मुसीबतों से खोजा है। इसका अगर व्लॉग देखना चाहते हैं तो आप Taramadhu डायरीज पर जरूर देखिएगा। और इस तरीके से फ्रेंड्स Vanila फ्लेवर का बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग के साथ हमारा ये डेढ़ के जी का ब्राइड टू बी केक बन करके रेडी है। वैसे मेरे पास ये पहली बारी बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग का केक का ऑर्डर आया, इसके लिए मैंने बहुत मेहनत की, सीख के भी आई। और Vanila फ्लेवर केक भी कम ही आते हैं, तो वो भी एक तरीके से नया है और इस तरीके का टॉपर भी मैंने पहली बार बनाया है। तो आपको ये कैसा लगा मेरा काम मुझे ज़रूर ज़रूर बताइएगा। और अब मैं आपको वो फोटोग्राफ दिखाती हूँ जो मेरे Customer ने मुझे भेजी थी बनाने के लिए। ये देख सकते हैं आप साइड में, इसमें कुछ बियर बॉटल्स भी हैं जो उन्होंने बोला था मैं खुद लगाऊंगी। तो यहाँ पर हमारा केक हो गया रेडी फ्रेंड्स। और अब हम इसको मेजरमेंट करके भी देख लेते हैं। तो देखिए पूरा डेढ़ के जी का केक है, उससे थोड़ा ऊपर ही है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स केक जब रेडी हो गया तो फिर बारी आती है इसको पैक करने की। तो पैक करने के लिए मैं दो बॉक्सेस नहीं लूंगी क्योंकि केक बहुत ज़्यादा टॉल नहीं है, बट हाँ इतना है कि हमें इसे बहुत अच्छे से पैक करना होगा। तो यहाँ पर देखिए तबीयत ख़राब थी तो हस्बैंड मेरी हेल्प कर रहे हैं, उनको पता था कि कहीं ये तबीयत की ख़राब होने की वजह से कहीं जल्दबाजी में कहीं कोई चीज़ गिर विर ना जाए और सारी मेहनत मेरी बर्बाद ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने बॉक्स के अंदर केक को रख दिया है और जो इसका ऊपर का फ्लैप है ना, उसको मैं पूरा बंद नहीं करूँगी। इसके फ्लैप को मैं जहाँ पर टॉपर है ना, वहाँ पर जहाँ भी ये अटक रहा है, बस उसी जगह साइड में स्टेपलर से स्टेपल कर दूँगी और आगे की तरफ़ मेरे पास एक दूसरा बॉक्स का पार्ट रखा हुआ है, उसको लगाकर सेलो टेप से देखिए हमने सिक्योर कर दिया। इस तरीके से पैक हो गया ये अच्छे से। और मुझे फ्रेंड्स इसे दूर बाइक पर भेजना था तो मैंने एक और दूसरे कार्टून के अंदर इसे रख करके इस तरीके से डिलीवर किया। तो अब बारी आती है फ्रेंड्स इसकी प्राइसिंग की। तो इस तरीके के बटर क्रीम वाले केक के आप आराम से 1600 से 1800 रुपीज़ तक चार्ज कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपके टॉपर की कॉस्ट पर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स video हो गई कंप्लीट। मेरी मेहनत कैसी लगी आपको बताइएगा जरूर। video पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, Tara Madhu diaries Instagram Facebook पर भी फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे कल फिर कुछ नया सीखने के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।